अपने हकीकत में किये कहानी करनी पड़ी, उसके जैसी मुझे अपनी जुबानी करनी पड़ी, करतो सकता था बाते इधर उधर की बहुत, मगर कुछ लोगों में बाते मुझे खांदानी करनी पड़ी। हिज्र के आसुओं को पानी कहता है, हर किशी की बाहों में आते देखा है, ये नड़का खुद को खांदानी कहता है। कि मेरी तस्वीरों को जला कर राक कर रही होगी, बोला कर मुझे एक नई शुरुबात कर रही होगी, शायद वाज मेरा हिसाब कर रही होगी, मेरी हिचकियों से लगता है मुझे याद कर रही होगी। एक नया सितम खुद के साथ करना पड़ा, उसके खतों को जला कर राक करना पड़ा, उसे पसंद नहीं है महबत में कैद दोस्तों, मशला यही ता आजात करना पड़ा। डरता था सिहारातो से मैं, पर उस चांद से इश्क का चड़ब खुमार रहा था, एक रोज लिपटकर सोई थी वो गेर से, उस सर्द रात मुझे बहुत तेज बुखार रहा था, और मालूम ना थी बेवफाई खुद के महबूग की, मालूम ना थी बेवफाई खुद के म पहबू की और मैं शहर के हर घर में बाट अखवार रहा था एक नया मोड हम दोनों की कहानी में हैं हम दोनों के मिजाज बड़ी रवानी में हैं कि हम दोनों के मिजाज बड़ी रवानी में हैं और तुम सही मैं गलत यही खतम करते हैं यह तो वक्त बताएगा कौन कितने पान कि सब कुछ बताया जाए तो अच्छा रहेगा, अब कुछ ना छुपाया जाए तो अच्छा रहेगा, और अदालत सजी है, तेरे महले में तो कोई गिला नहीं, गवा मेरे महले से भी बुलाए जाए तो अच्छा रहेगा की आपसी गुप्तगु को महले में सजी अदालत बता रहे हो तुम पढ़े लिखे हो さहत महबबत में वकालत बता रहे हो और बात कर रहे थे जिन्दगी बर साथ चलोगे छोड़ो तुम फिर पर दम चलने में जलालता रहे हूं। इन कि आदने में बनE Ranch, Śed और छार दिन के इशक तुझे जी जुब सुन भूआ हूँ, अभी निकल इतनी तेरी आवकाद नहीं है। और है तोहीं मेरी जो तम कर रही हो, है तोहीं मेरी जो तम कर रही हो, עवाज उठाई नहीं जाती सर जुकाने के बाद। कि आवाद उठाई नहीं जाती सर जुकाने के बाद कह रहा था कि बेवफा हूँ कि कह रहा था कि बेवफा हूँ मैंने कहा छोड़ दो ऐसी बात है तो कहने लगा हैसियत क्या है तुम्हारी मैंने कहा कर लो पता उकात है तो कि बेवफा हूँ मैंने कर लो ऑगा हूँ मैंने कहा था तो